स्वागत आप सभी का तो चलिए हम बात करेंगे exercise 5.3 के solutions को देखेंगे जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको rapid check का solution दिया था तो अभी हम exercise को देखते हैं question number one 5.3 का पहला question सबसे पहला question है simplify और जैसा कि इस fractions को देख के आप समझ सकते हो यह आपका like fraction तो like fractions होने पे आपको क्या करना है simply एक line draw करके same denominator को note down करना है जो भी numerator लिखे हुए है और जो भी sign दिया हुए अगर plus का sign दिया हुए तो plus minus का दिया है तो minus और इनको add subtract आपको perform करना है तो 9 plus 7 क्या होता है 16 और 16 plus 1 क्या होगा 27 27 तो 27 and 9 plus 7 16 and 16 plus 11 27 तो 27 upon 40 यह हमारा solution हो गया है इसको simplest form में आप convert करना चाहें तो नहीं कर पाएंगे क्योंकि कोई common number नहीं है जिसे यह दोनों divide होगा question number second को देखते है question number second क्या कहता है अब यह हमारा क्या है unlike fractions है तो unlike fractions के हमने आपको दो method बताये थे लेकिन मैं आपको एकदम simplest method के साथ लेके चलूँगा आपको करना क्या है सबसे पहले LCM निकालना है 4 और 3 का तो LCM जो है 4 and 3 का अगर आप निकालोगे तो यह किसी दूसरी table से दोनों ही number divide नहीं होगा तो ऐसे किसमें क्या करते हैं हम 4 multiply 3 कर देते हैं 4 3 जा 12 आजाएगा तो LCM क्या आगया हमारा 12 अब देखो 3 4 जा 12 होता है तो 3 का numerator कौन है 2 तो 2 multiply 4 कर देंगे plus क्या किया हमने 2 multiply 4 कर दिया plus 4 3 जा होगा तो यह क्या हो जाएगा हमारा 3 multiply 3 होगा अब 2 multiply 4 करोगे 2 multiply 4 करो यहाँ पर तो यह क्या जाएगा 2 4 जा 8 plus 3 3 जा 9 अपन 12 और 988 क्या होता है 17 अपन 12 और इसको अगर हम mixed fraction में convert करें तो 1 whole 5 अपन 12 आ जाएगा हमारा ठीक है question number 3 को देखते है question number 3 क्या है यह भी हमारा unlike fraction है तो क्या है 2 upon 7 plus 1 upon 5 सबसे पहला काम है 7 और 5 का LCM निकालना तो 7 और 5 भी आपका co prime number है तो इनका LCM 7 multiply 5 हो जाएगा तो वो कितना होगा 35 होगा 7 5 जा 35 तो 2 को हम 5 से multiply करेंगे क्योंकि 2 denominator है 7 के लिए 5 7 जा 35 तो 1 को हम 7 से multiply कर देंगे अब इसको simplify करते हैं अगर मैं इसको simplify करूंगा तो यहाँ पर हमारे पास क्या जाएगा 2 5 जा हो जाएगा 10 plus 7 upon 35 और finally इसको अगर हम solve करें तो 17 upon 35 आ जाएगा और यह हमारा solution बन जाएगा ठीक है next questions को देखते हैं अगला question हमारे पास फिर से आता है और यहाँ भी हमारे पास क्या है unlike fraction है तो question number 4 को देखते है question number 4 में कहता है 3 upon 5 3 upon 5 plus 7 upon 15 तो आपको क्या करना होगा 5 और 15 का LCM निकालना होगा 5 और 15 का अगर आप LCM निकालोगे तो यह आपका 5 15 ही आएगा 5 1 जा और 5 3 जा तो 5 3 जा कितना हो गया 15 आजागा मला 5 1 जा 5 हो गया 5 3 जा अब आप यह divide तो करेंगे नहीं तो finally हम क्या लिखेंगे 5 multiply 1 multiply 3 तो 5 1 जा 5 multiply 3 तो क्या आगया 15 आगया तो LCM क्या आगया आपका 15 आगया 15 आगया तो अब 5 3 जा 15 होता है तो 3 multiply 3 प्लस 15 बन जा होगा तो 7 multiply 1 3 3 जा क्या होगा 9 प्लस 7 अपन 15 9 प्लस 7 क्या होता है 16 अपन 15 और अगर आप इसको simplify करोगे तो 1 whole 1 अपन 15 आ जाएगा ठीक है 15 को 16 से divide करेंगे तो quotient 1 आएगा और remainder 1 आएगा और denominator तो सेम रह जाएगा हमारा 15 का 15 आजएगा question number 5 को solve करते हैं इससे पहले मैं screen को clear कर लेता हूँ अगर आपने वीडियो भी तक नहीं देखा हूँ पाउज करके आप solutions को देख सकते हो पीछे जाके भी देख सकते हो question number 5 को देखते है question number 5 में हमारे पास fraction क्या है 7 upon 12 क्या है 7 upon 12 plus 1 upon 6 plus 2 upon 3 तो सबसे पहला काम है 12 6 और 3 का आप क्या करोगे LCM निकालोगे क्या निकालोगे LCM निकालोगे तो 12 6 3 में अगर देखे इसका LCM निकालना हो तो हम 3 के table से divide कर देते हैं 3 4 जा 3 2 जा 3 1 जा क्योंकि 3 के table से 3 नमबर दिवाइड हो जाएगा अब हम 2 के table से divide करेंगे 2 2 जा 4 2 जा 2 और 1 को 1 ही लिखते हैंगे अब ये किसी table से divide 2 एक ही नमबर बचा बागे तो 1 ही है तो क्या हो जाएगा इसको हमें करना पड़ेगा multiply तो multiply करने के लिए आपको क्या करना होगा multiply करने के लिए आपको लिखना हो तो 3 multiply 2 multiply 2 तो 3 2 जा 6 2 जा 12 तो LCM क्या निकला हमारा 12 निकला तो यहां पे हम क्या करेंगे 12 निकला 12 तो 7 को 1 से multiply करो उसके बाद आप plus का sign दो 6 जा 12 नकला हमारा 12 2 को 2 को 4 से multiply करो समझ में आगे मेरी बाद 7 1 जा क्या होता है 7 हो जाएगा 1 2 हो जाएगा 2 2 4 जा 8 हो जाएगा ठीक है और divided by 12 कर लो आप चाहो तो इस process को ignore कर सकतो तो direct यहाँ भी आ सकतो कोई problem नहीं है जैसे कि 12 से हमने 12 को divide किया तो 12 बन जा 12 7 बन जा 7 लिख दिया 6 को हमने 12 से रवाइज का 6 2 जा 12 2 multiply 1 2 3 4 जा 12 4 जा 8 अब इन सब को add कर दो 7 प्लस 2 क्या होगा 9 9 प्लस 8 क्या होगा 17 17 अपन 12 अब इसको हम proper से mix fraction में improper से mix fraction में convert करेंगे तो 12 बन जा 12 5 हमारा remainder आएगा और 5 अपन 12 यह हमारा answer हो जाएगा ठीक है next questions को देखते हैं skin को मैं clear कर लेता हूँ अगला question है हमारा question number 6 question number 6 को देखिए यहां पर क्या कहता है 7 upon 25 प्लस 1 upon 5 प्लस 1 upon 25 अब आपको मैं एक LCM का shortcut बदा जेता हूँ इन सब में जो सबसे biggest number है वो कौन है 25 तो आप उसको check करो कि क्या वो तीनों number से divisible है जो भी tutor तो आपने कहा है यहाँ इसका मतलब 25 आपका LCM होगया 25 वो जा 25 तो 7 को वन से multiply करेंगे तो क्या आएगा 7 आएगा plus 5 5 से 25 और 5 को 1 से multiply करो तो क्या आएगा 5 आएगा 25 वो जा 25 वन को 1 से multiply करेंगे तो क्या हैगा 1 आएगा इन सब को add कर देते हैं तो यह क्या हो जाएगा 13 upon 25 तो यह आपका क्या होगा finally answer next questions को देखते है question number 7 को देखते है question number 7 में क्या कह रहा है question number 7 को देखे subtraction का question है 9 upon 11 minus 2 upon 11 और यह क्योंकि like fraction है तो denominator हमारा क्या रहेगा 11 ही रहेगा हमें numerator को क्या करना है minus कर देना है 9 minus 2 finally answer क्या आगया 7 upon 11 is it clear to you all very good dear move on the next question question number 8 को देखते है question number 8 फिर से हमारा क्या बन रहा है like fraction का question बनना है किसीज का question है यह like fraction का question है question क्या है हमारा 15 upon 20 minus 9 upon 20 तो क्या करोगे इसको 20 यहाँ पर लिग दो और आपको 15 calcium तो 20 है और 20 calcium क्या हो जागा 20 हो जाएगा 21 जा 15 multiply 1 15 minus 21 जा 9 multiply 1 is 9 15 minus 9 करते हैं तो क्या हैगा 6 आजाएगा 6 upon 20 आजाएगा आप चाहो तो इसको simplify कर सकतो यह 3 upon 10 आ सकता है क्योंकि 2 3s आ 6 and 2 10s आ 20 होता है तो यह रहा आपका answer question number 8 का चले question number 9 से पहले में एक वर screen को clear करता हूं और question number 9 को check out करता हूं question number 9 क्या है भाई question number 9 है 5 upon 8 minus 3 upon 7 अब 8 और 7 का calcium 8 और 7 क्या हमारा co prime number है क्योंकि इनके बीच में common factor 1 आएगे तो इनका calcium जो होगा product of number होगा तो 8 से बन जा क्या होता है 56 अब 8 7 जा 56 होता है तो 7 को 5 से multiply कर दो तो क्या आ जाएगा 7 5 जा 35 minus 7 8 जा 56 होता है तो 8 को 3 से multiply कर दो 3 multiply 8 क्या हो जाएगा हमारा 24 अब 35 में से 24 को अगर हम minus करते हैं तो 24 प्लस 10 35 हो जाता है 24 हो जाएगा 34 मतलब क्या आएगा हमारे पास 11 आएगा तो 11 अपन 56 यह हमारा answer हो जाएगा next question को देख ले question number 10 को देखते है question number 10 क्या कहता है काफी simple question है दो ही digit है 11 अपन 18-1 अपन 9 अभी मैंने आपको LCM निकालने का short credit परगदाय था क्या कहा था जो भी denominator है उसमें biggest value को देखो तो biggest value क्या है 18 18 9 से divisible है इसका मतलब LCM क्या रहेगा 18 ही रहेगा अब 18 को 18 से अब divide करोगे तो one times में होगा 11 को 1 से multiply करोगे तो क्या आएगा आपके पास 11 आएगा minus 9 तू जा 18 2 multiply 1 क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा 11 minus 2 करेंगे तो क्या जाएगा 9 9 upon 18 अब देखो यह 9 के table से divide हो सकता है तो क्या बनेगा 9 वन जा 9 और 9 तू जा 18 तो final answer क्या बना हमारा 1 upon 2 11th number questions को देखते हैं question number 11 क्या कहता है question number 11 कहता है 2 upon 3 minus 13 upon 18 plus 1 upon 6 तो LCM का shortcut तरीका देखते हैं हमारा biggest value क्या है denominator में 18 और 18 3 से भी divisible होता है 6 से भी होता है और 18 18 से तो है ही आप इसको देखो 3 6 जा 18 तो 6 को 2 से multiply करेंगे तो 6 2 जा क्या आ जाएगा हमारे पास 12 जाएगा minus का sign है तो minus देखे 18 1 जा 18 तो यहाँ पे 13 multiply 1 13 ही हो जाएगा 6 3 जा 18 ठीक है और 3 multiply 1 हमारा 3 हो जाएगा अब 12 में से अगर आप 13 को minus करते हो तो minus 1 आएगा ठीक है और minus 1 में plus 3 करेंगे तो क्या होगा हमारा plus 2 होगा क्या होगा plus 2 होगा अगर आपको ज्यादा तकलीफ है तो आप 12 आपका positive number है 3 आपका positive number है 12 प्लस 3 कर दो 15 15 minus 13 कर लो आप इसको ऐसे भी solve कर सकतो 15 minus 13 upon 18 तो finally क्या मिलेगा 2 upon 18 और इसको अगर solve करोगे तो question number 12 question number 12 थोड़ा सा tough आपको दिखेगा बट है नहीं यह क्यों नहीं है क्योंकि काफी simple fraction है इसको मैंने बताया था दो method से हम solve कर सकते हैं यह question मैं आपको दोनों method से solve करके दिखाता हूँ पहले मैं इसको improper fraction में convert करता हूँ 4 4 जा 16 plus 1 17 तो 17 upon क्या आएगा 4 आएगा next वाले को देखो 5 2 जा 10 plus 1 11 upon 2 4 और 2 का LCM क्या होगा yes 4 और 2 में biggest value क्या है 4 और 4 2 से divisible है तो LCM 4 ही रह जाएगा 4 1 जा 4 17 multiply 1 17 2 जा 4 11 multiply 2 22 अब 22 प्लस 17 करेंगे तो यह हमारा हो जाएगा 39 तो answer क्या आगा 39 upon 4 और इसको mixed fraction में convert करेंगे तो 9 4 जा 36 होता है 9 whole 3 upon 4 यह आपका answer हो गया question number 2 यह method 1 है method 2 को देखते हैं अगर इसी questions को method 2 से solve करना होता तो 4 whole 1 upon 4 plus 5 whole 1 upon 2 मैं इसको क्या करता हूँ होल वाले पार्ट को अलग से add कर लेता ठीक है और उसके बाद मैं fraction वाले पार्ट को अलग से add कर देता अब 1 upon 4 plus 1 upon 2 करोगे तो यहां तो आपको LCM लेना परेगा तो च हो गया 9 plus 3 by 4 और 9 plus 3 by 4 को mix fraction में लिखेंगे तो 9 whole 3 by 4 तो देखो यह answer आपका आगया तो now you are free to solve in any method method 1 और method 2 चली मिलते हैं अगला questions पर देखते हैं जड़ा सा अगला question क्या है question number 2 question number 2 कहता है a plank 3 upon 1 by 2 meter long is cut into the two pieces one part is the two whole one upon three meter land how long is other तो मतलब एक plank के लंबाई दी हुई है उसमें से part को दो भाग में तोर दिया गया तुक्रा कर दिया गया कट कर दिया गया कहता है एक part के लंबाई इतनी है तो दूसरे का क्या होगा क्या करेंगे हम subtraction क्या करेंगे हम subtraction तो question बनेगा 3 whole 1 upon 2 minus 2 whole 1 upon 3 अब इ plus 1 7 upon 2 minus 3 to 6 plus 1 ठीक है तो यह क्या आगया हमारा 7 upon 3 अब 2 और 3 का अगर LC हम निकालेंगे तो वो 2 3 जा 6 आएगा क्योंकि 2 और 3 को प्राइम नमबर है 2 3 जा 6 होता है तो 7 3 जा कितना हो जाएगा 21 3 2 जा 6 होता है तो 7 2 जा क्या हो जाएगा 14 और 21 minus 14 करेंगे तो क्या हो जाएगा 7 तो क्या वच्छा हमारे पास 7 upon 6 तो जो second part है उसकी लंबाई क्या हो गई 1 hole 1 upon 6 meter long तो second part की लंबाई हो गई 7 upon 6 और इसको जाएगा mix fraction में convert करेंगे तो क्या हैगा 1 hole 1 upon 6 meter ठीक है तो इस तरह के से हमने exercise 5.3 को complete solution बना लिया आगली वीडियो में हम आगे की topic में बात करेंगे तब तक के लिए ख्याल लखें अपना वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करें शेर करें चले subscribe नहीं किया तो subscribe कर ले thank you bye bye take care